और अब 11 बुजे की तमाम बड़ी खबरें तेज रफ्तार से भारत के प्रस्ताफ के आधार पर संयुक्त राष्ट्र महासभा ने भी साल 2023 को अंतर राष्ट्री मिलिट्स वर्ष के रूप में घोशित किया है इसके अलावा मिलिट्स संमेलन 2023 के जरिये इसे एक जन अंदोलन बनाने और भारत को श्री अन्नी के लिए वैश्विक हप के तौर पर स्थापित करने के प्रधान मंतरी के विजन के अनुरूप केंद्र सरकार के सभी मंत्रालेओं, विभागों, राजियों, केंद्र शासित प्रदेशों, किसानों, स्टाट अप, निर्यातकों, खुद्रा व्यवसायों और अन्य हित धारकों को किसानों, उपभोगताओं और जलवायू के लिए मिलिट के फायदों के बारे में जागरूपता फैलाने और प्रचार करने के लिए लगाया जा रहा है प्रियागराज में उमेश पाल के हत्यारों पर पुलिस का शिकंजा कस्ता जा रहा है इस बीच उमेश हत्याकांट का नया CCTV फुटेज सामने आया है ये तस्वीरे 24 फरवरी की हैं जब प्रियागराज के धूमन गंच में राजू पाल हत्याकांट के मुख्य गवाहा उमेश पाल की गोली मार कर हत्या कर दी गई थी हमलावर सफेद क्रेटा कार में सवार होकर आये थे लेकिन भागते वक्त शूटर्स ने एक और कार का इस्तमाल किया था सफेद रंग की ये कार बिना नंबर प्लेट की थी जिसका CCTV फुटेज अब सामने आया है नए CCTV फुटेज में बंबाज गुड़ू मुसलिम और अर्मान बाइक पर सवार दिख रहा है बाइक से जाते वक्त गुड़ू मुसलिम बंबाजी करता भी नजर आ रहा है वही माफिया तीक के बेटे 5 लाग के नामी शूटर असद का एक और कार नामा सामने आया है स्पोर्ट्स डे पर असद ने प्रतियोगिता हरने के बाद शिक्षक से अभधरता और हतापाई भी की थी माफिया तीक के रसूप के चलते शिक्षक ने शिकाय दर्ज नहीं कराई थी स्पोर्ट्स डे के मौके पर शिक्षक से हुई अभधरता और मारपीट पर स्कूल में हंगामा भी हुआ था जम्मू कश्मीर के पुलवामा में आतंकियों और सुरक्षबलों के बीच एंकाउंटर जारी है आतंकियों के खिलाफ अभ्याद में तलाशी के दौरान ये एंकाउंटर शुरू हुआ एंकाउंटर मित्री ग्राम इलाके में हो रहा है कश्मीर पुलिस और भारतिय सेना की टीमों ने इलाके को खाली करवा कर चारों ओर से घेराबंदी कर ली है आतंकियों और सुरक्षबलों के बीच लगातार फाइरिंग जारी है जहां गोली बारी हो रही है वहाँ दो से तीन आतंकियों के छिपे होने की आशंका है सुरक्षबलों ने पुलवामा के मित्री ग्राम में आतंकवादियों की मौझूदगी के बारे में सूचना मिलने के बाद इलाके की घेराबंदी कर तलाशी अभ्यान शुरू किया यह सर्च ऑपरेशन उस समय एंकाउंटर में तबदील हो गया जब आतंकियों ने सुरक्षबलों पर गोलिया बरसानी शुरू कर दी सुरक्षबलों ने भी आतंकवादियों की गोली बारी का करारा जवाब दिया दोनों तरफ से फारिंग शुरू हो गई अधिकारियों के मताबिक आतंकवादियों और सुरक्षबलों के बीच गोली बारी जारी है जिस इलाके में आतंकी छिपे हैं वहां से लोगों को निकाल लिया गया है आसपास के घरों में लोगों से अंदर ही रहने को कहा गया है मुंबई से सटे मीरा रोट पर 18 और 19 मार्च को लगने वाले दिव्व दर्वार को लेकर राजनेतिक बयानबाजी शुरू हो गई है इस आयोजन को लेकर अखिल भारती अंधश्रधा निर्मूलन समिती ने मीरा रोट पुलिस स्टेशन को एक चिठ्थी लिख शिकायद की है चिठ्थी में लिखा है कि बागेश्वर बाबा के कारिक्रम पर पुलिस रोक लगाए धिरेंद्र शास्त्री के यूट्यूब विडियोज में कई बार देखने को मिला है कि वो जादू टोना करते हैं मंत्र पढ़कर बिमारी ठीक करते हैं ये सब अंधविश्वास को बढ़ावा देने वाली हरकते हैं महाराष्ट में Drugs and Magic Remedies Act 2013 कानून लागू है ऐसे में कोई अगर अंधविश्वास फैलाने के काम करता है तो उसे ऐसे कारिकरम करने के अनुमती नहीं दी जानी चाहिए बागेश्वर धाम के पीठा धिश्वर धिरेंद्र शास्त्री के मुंबई में लगने वाले दर्बार को लेकर महराश्ट्र कॉंग्रिस के अध्यक्ष नाना पटोले ने बड़ी बात कही है 24 के युद्ध से पहले विपक्ष ने अपना मोच्चा सजाना शुरू कर दिया है खासकर क्षेत्रिय दलों के बीच इसे लेकर अलग ही रणनीती तयार हो रही है शुक्रुवार को समाजवादी पार्टी के अध्यक शकलेश यादब ने कोलकाता में पश्चिम मंगाल की सीम ममता बैनर जी से मुलाकात की मुलाकात के बाद उन्होंने विपक्षी एकता की बात की इस दौरान अखलेश आदब ने केंद्र और यूपी सरकार को रोजगार और किसान के मुद्धे पर भी घेरा अध्यक शकलेश ने इस दौरान एलान किया कि 18 और 19 मार्च को समाजबादी पार्टी की राष्टी कारिकारेणी की बैठक इस बार कोलकाता में होगी रामचरित मानस पर विबादित बयानों की लिस्ट अब बढ़ती ही जा रही है इस लिस्ट में ताजा एंट्री बिहार के पूर सीम जीतन राम मांजी की हुई है हालाकि जीतन राम मांजी के इस बयान पर बीजेपी और जेडियू दोनों नहीं आपत्ती जताई है लगातार धर्म और गरंथ के आधार पर बयान दिये जा रहे है इसे कही न कहीं जनता में एक नकरात्मक संदेश जाता है यह बढ़ा दुखद है कि जिसको भी अपना राजीतिक हित सादना होता है वहीं आजेडी ने इसे जीतन राम मांजी का व्यक्तिकत बयान कहा है आरारार के गाने नाटू नाटू को आसकर जीतने के बाद से फिल्म के कलातारों का जोरदार स्वागत चारी है आसकर जीतकर भारत लोटे फिल्म के आक्टर रामचरन तेजा का भग स्वागत किया गया इंटरनाशनल लेविल पर देश का नाम रोशन करने वाले आरारार अभिनेता रामचरण जब हैदराबात पहुँचे तो उनके फैंस बे काबू हो गए उनकी गाड़ी पर फूलों की बारिश करने लगे फैंस का हुजूम अपने चहिते स्टार को देखते ही क्रेजी हो गया फैंस इसकदर उत्साहित हो गए कि उन्हें सम्हालना पुलिस के लिए भी मुश्किल हो गया पुलिस के जवानों को कड़ी मशक्कत करनी पड़ी आसकर जीतने के बाद अभिनेता रामचरण ने ग्रिह मंत्री अमिच शह से भी मुलाकात की रामचरण के साथ उनके पिता अभिनेता चिरन जीवी भी मौजूद रहे माना जा रहा है कि अमिच शाह के बाद रामचरण प्रधान मंत्री मोदी से भी मुलाकात कर सकते हैं SS राजा मोली की RRR के नाटू नाटू गाने ने बेस्ट ओरिजनल सॉंग क्याटिगरी में आसकर अवार्ड जीत कर इतिहास रच दिया है हर किसी की जुबान पर नाटू नाटू गाने का खुमार चड़ा हुआ है इस एतिहासे को प्लबधी पर कई बड़े बड़े दिगज राजनेताओं से लेकर तमाम हस्तियां RRR की पूरी टीम को बधाई दे रही है पाकिस्तान के पूर प्रधार मंतरी इमरान खान आज कोट में पेश होंगे तोश खाना केस में इमरान खान की इसलामाबाद हाई कोट में पेशी होगी इस बीच पुलिस ने इमरान खान के साथ कोट में पेश होने वाले नेताओं की लिस्ट भी जारी कर दी है इमरान खान लाहर से इसलामाबाद के लिए रवाना हो गए है इमरान सडक के रास्ते इसलामाबाद पहुँच रही है इस बहाने इमरान खान फिर शेहबास सरकार के खिलाफ शक्ती प्रदर्शन करना चाहते है लाहर हाई कोट ने नौ मामलों में इमरान को अगरिम जमानत दे दी है कोट ने इमरान खान को 27 मार्च तक के लिए अगरिम जमानत दी है इस से पहले इसलामाबाद हाई कोट ने तोश खाना मामले में उनकी गिरफतारी वारंट को सस्पेंट कर दिया था इमरान खान ने इसलामाबाद हाई कोट में गिरफ़तारी वारेंट के खिलाफ अर्जी दी थी कोट से जमानत मिलने के बाद इमरान खान ने इसलामाबाद की मिनारे पाकिस्तान पर राली करने का एलान किया है इमरान खान की गते विधियों को सत्ता धारी पार्टी ने ड्रामा करार दिया है मर्यम नवास में इमरान खान पर कई सवाल खड़े किये हैं 387 दिन से जारी रूस यूकरेन की घमासान में शुकरवार को समय बड़ा मोड़ा गया जब अंतराश्ट्री अपराध ने आया ले यानि इंटरनाशनल क्रिमिनल कोर्ट ने रूसी राश्पती व्लादमर पुतिन के खिलाफ गिरफ़ारी वारन जारी कर दिया वारंट जारी करते हुए ICC ने इसे एक एहम दिन बताया पुतिन के खिलाफ गिरबतारी वारंट जारी होने पर रूस ने नराजगी जाहिर की है रूस ने इस वारंट को अपमान जनक और अस्वीकार बताया और कहा कि ICC के फैसले कानूनी रूप से शुन है इस बीच रूस ने ये भी कहा कि जो भी फाइटर जेट यूकरेन की मदद के लिए भेजे जा रही है उन्हें तबहा कर दिया जाएगा करोना महामारी कैसे पैदा हुई इस सवाल पर शूद करताओं ने लंबे वक्त तक काफी माथा पच्ची की है लेकिन तीन साल बाद चीन एक नया दावा लेकर सामने आया है चीन का दावा है कि करोना संक्रुमन यानी कोविड चमगादरों से नहीं रेकून कुटों से पहला है इसमें खास बात ये है कि चीन ने रिसर्च को साजने किया है लेकिन डेटा अनालिसिस शेर नहीं किया है माना जा रहा है कि रैकून को तोको चीन के वोहान में एक सीपूर्ट बजार में अवैद रूप से बेचा जा रहा था WHO ने चीन पर डेटा चिपाने, देर से शेर करने और पूरी तरह पबलिक नहीं करने के आरोप लगा है वहीं WHO का दावा है कि कुछ वैज्यानिकों ने डेटा डाउनलोड कर लिया है और उसे स्टडी किया जा रहा है WHO के मताबिक चीन के CDC ने हाल ही में डेटा अपलोड किया है चीन से मिले डेटा को अनलाइस किया जा रहा है हम जल्द ही किसी नतीजे पर पहुच सकेंगे फिलाल ये नहीं कहा जा सकता कि करोना संक्रुमन चमगादर के जरीए आया या रकून कुत्तों के जरीए या फिर किसी लाप से लीक हुआ WHO के मताबिक चीन जितना डेटा जारी करता है उससे जादा छिपाता है